प्रशब बदलते हैं अपनी चाल और एश्ट्रो गुरुजी बताते हैं आपकी जन्मराशी का हाल मित्रो आज आपको हम बताने जा रहे हैं देनिक राशी फल दिनांक 4 नमबर 2003 शनी बार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की दर्ष्टी वा भगवान शनी देव की करपा से आज 12 में से 6 राशी वालों की किस्मत चमकेगी इन 6 राशी वालों में आज है वरशब, करक, कन्या, तुला, मकर और कुम्भ राशी वाले लोग वहीं अन्य राशी वालों को आज मिले जुले परिणाम मिलेंगे तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत थे आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्यका राशी फल नहीं नहीं ग्यानमरधक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते नहीं तो आज कारतिक मास कुरुष्ण पक्ष की सब्तमी तिती है शनिवार का दिन है आज दिन की सुर्वात पुनर वसु नक्षत्र से होगी जो प्राता हकाल साथ बच के सतावन मिनिट तक रहेगा उसके पश्चात पुष्च नक्षत्र आरंब हो जाएगा आज करकरासी में चंद्रमा का संचरन होगा और सुर्योदय आज प्राता हकाल 6.34 मिनिट पर होगा सुर्यास्त साम के 5.34 मिनिट पर होगा आज राहुकाल प्राता हकाल 9.19 मिनिट से आरंब हो करके प्राता हकाल 10.42 मिनिट तक राहुकाल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक व नया कारिय शुरू नहीं करें इस समय अउधी में किसी भी नहीं वस्तू की खरीदारी करने से भी बचें आज दिसा सुल रहेगा पूर्वदिसा में तो आज के दिन आप पूर्वदिसा की और मुख करके कोई भी शुब मांगलिक व नया कारिय शुरू नहीं करें पूर्वदिसा की यात्रा से भी आप बचें यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतियावश्यक हो तो आज उड़त खा करके अथवा अपने इस्ट देवता के नाम मंत्रों का अधिक सदिक संख्या में जाप करके यात्रा आप कर सकते हैं और आज का सर्वसरेष्ट महुर्ट अभी जीत महुर्ट आरंब होगा प्रातरा काल 11 बच के 42 मिनिट से आरंब हो करके दोपार 12 बच के 26 मिनिट तक सर्वसरेष्ट वर शुब महुर्ट रहेगा इस महुर्ट में आप कोई भी शुब मांगलिक वर नया कारिय अरंब कर सकते हैं या किसी भी नई वस्तु की खरीदारिया आप करना चाहते हैं तो इस महुर्ट में आप कर सकते हैं तो अब जानिए अपनी जन्म राशी के नुसार आज आपके भागे के सितारे क्या बोलते हैं और आज के दिन आपको अपनी राशी के नुसार क्या खास उपाई करना चाहिए जिससे की दिन आपका शुब रहे और कारी चेतर में भी आपको सफलता मिलें तो मेश राशी से आरंब करते हैं मेश राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा यदि आप नोकरी करते हैं तो आफिस में कारी करने में आपको व्यवधान हो सकता है यदि कोई छोटी सारी रिक समस्या है तुरंत डाक्टर की सलाह आपको लेना चाहिए स काम के समय परिवार के साथ कुछ पुरानी यादे ताजा करेंगे यदि आपने कोई रिण लिया है तो वह चुकता हो सकेगा आज आपको व्यापार व्यवसाय में अच्छा मुनाफ़ा मिलेगा अपने प्रिये के बिना समय बिताने में आज थोड़ी समस्या आपको हो सकती है आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है शुबरंगा आपका पीला रंग है आज आपको भाग्यगा साथ 85 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने के पस्चात भगवान सिवजी की आरादना करें कारे में समय व्यतीत करेंगे आपको अपने परीजनों का ध्यान लखना चाहिए अगर कोई निरने लेना है तो पहले गंभेता से विचार करें आपका इस्थान समुदाय में होगा और हर कोई आपका सम्मान करेगा आपकी नवकरी संबंदी समस्याओं का समाधान होने में अभी थो पा इस प्रकार से है प्रातह का लिश्नान करने के पश्चात भगवान हनुवान जी की पूजा करें कारे में अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है मिथुन मिथुन राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज आपको जीवन में कई बड़ी सिद्ध हो सकता है कारोबार आपका अच्छे से चलेगा कोई बड़ा आर्डर मिल सकता है आपका रुज्ञान धार्मिक कारियों की तरफ ज्यादा रहेगा नए काम की सुर्वात करना आज आपके लिए उत्तम रहेगी आज आपका भाग्यशाली अंक नो है शुबरंग तीसा दपराप्त होगा आज आपका विशेश उपा इस प्रकार से है प्रातह का लिष्णान करने के पश्चात सुंदर कान का पाठ करें कारियों में अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है करकर राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज आपक इस सकारात्मक सुच पुरुस्करत होगी क्योंकि आप अपनी कोशिशों में काम्याभी पास सकेंगे जीवन सांती के साथ मदरतम पल व्यतित करेंगे आपका पूरा ध्यान कारी छेतर में सुधार करने पर आज रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंक पांच है शुब रं सकता मिलेगी अगली रासी है सिम्वन सिम्वर राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज आपकी प्रगती में आने वाली सभी वाधाएं धूर होगी यदि आप दूसरों की बाते सुनेंगे तो गलत फमीबब पर सकते हैं आर्थिक विशियों में स ग्थेमियों से सबक लेना चाहिए आज करज लेने से आपको बचना चाहिए आज आपका भागे शाली अंक दो है शुवरंगा आपका भूरा रंगे है आज आपको भागई का 7 visible लिंदे अगले राशी है कन्या में कन्या राशिवालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार स आज धार्मिक कारियों के पीछे खर्चा दिको सकता है यदि आप यात्रा करें तो सभी आवश्यक दस्तावेज़ों को एक साथ रखना नहीं बुलें आने वाले वक्त में अपने परिवार के प्रती भावनात्म काप रहेंगे रोजगार के नए अवसर आपको प्राप्त हो सकेंगे आई में वरदी होगी व्यावसाई कर्मियों को उनकी उम्मिदों के अनुसार अलाब प्राप्त हो सकेगा आपका स्वास्त भी बहतर रहेगा और इससे आपके मानसिक स्वास्त में सुधार होगा आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुबरंगा आपका पीला रंग है, आज आपको भाग्यकासा 85 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विश्य सुपाई इस प्रकार से है, प्राता है कालिस्नान करने के पश्चाद, तुलसी के पोधे के पास दिपक जलाएं, इससे आर्थिक समस्याएं आपकी दूर होगी, अगले राशी है तुला, तुला राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज आप अपने सपनों को साकार करने के लिए अच्छा आचरण अपनाएं, और स्वयम की बुद्धी से निर्णाई लेकर के, वरि बेरोजगार की समस्याओं को लेकर मन थोड़ा चिंतित रहेगा, आज आपका भाग्यशाली अंक्छे है, शुबरंगा आपका हरा रंग है, आज आपको भाग्यका साथ 82 प्रतिसत अपराब तो होगा, आज आपका विशिश रुपाई इस प्रकार से है, प्रात हकाल इस्न अनुनी विवाद में फसे हुए हैं, उन्हें सावधानी की आवशकता है, आपके रिष्टेदारों या मित्रों के बीच विवाद हो सकता है, इसके लिए जरूरी है कि आप अपनी बातों को समझदारी से चुने, यदि आप वकार्यालाई में अपने विभार और प्रकृत करते हैं, तो आप आगे बढ़ पाएगे, पारिवारिक वातावरन आपके लिए अनुकुल रहेगा, आज आपका भाग्यशाली अंकसाथ है, शुवरंग आपका आस्मानी रंग है, आज आपको भाग्यकासाथ सत्यासी प्रतिसत अप्राप्त होगा, आज आपका विशेश रुपाई इस प्रकार से है, प्राताहका लिश्नान कन्य के पस्चात, भगवान शनी देव की पूजा करें, कारे में अच्छी सफलता मिलेगी, अगले राशी है धनु, धनु राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज बहुत ज्यादा आकरामक ह होने से बचना चाहिए, नया मकान करिदने से संबन्दित कोई बनाई गई योजना पर, आप गंबिरता से विचार कर पाएंगे, बात को आगे बढ़ा पाएंगे, खर्चों में बढ़ोतरी होगी, लेकिन साथ ही आमदानी में हुई बढ़ोतरी, इसको संतुलित भी करेग आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है, शुबरंग आपका नीला रंग है, आज आपको भाग्यका साथ 81 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है, राताह का लिश्नान करने के पस्चाद, भगवान गणेजी को गुडवा दूरवा कारी में अच्छी सफलता मिलेगी, अगली राशी है मकर, मकर राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज शिक्षा छेतर में अपार सफलता के योगें, उत्ते जना पर आज नियंतरन बनाए रखें, जोखिम व जमानत के कारी टाल देवें, नोकरी पेसा व्यक्ति अपने कारी में सफलता प्राप्त करेंगे, भाईयों के साथ विवात की इस्तिती बन सकती है, सांती से काम करें, क्रोध पर विशेश करके नियंतरन रखें, आई वा व्याई में समानता की इस्तिती बनी रहेगी, जिसके करण मन चिंता ग्रस्त भी रह सकता कोई शोक समाचार आपको मिल सकता है। आदिक विचारों को लेना आपके स्वास्ति के लिए हनी कारक रहेगा। छोटे बच्चों के सांथ समय बिताएं। धन के लेंदेन में सावधानी बरतें। व्यावसाइक गतिविदियों में प्रगती होने के आसार है। आकस्मिक मुनाफे या सट्टे बासी के जरिये अर्थिक हालात आपके मजबूत होंगे। अपने नीजी संबंदों में छोटी छोटी बातों पर हो रहे विवात के करण चिंता बढ़ सकती है। आज चनाव मुक्त अवश्य रहे। आज आपका भाग्यशालि अंक चार है, शुबरंग आपका गुलाबी रंग है। आज आपको भाग्यका 7.8 प्रतिसत प्राप्त होगा। आज आपका विशिश रुपा इस प्रकार से। माता लक्ष्मी जी की पुजा करें। कारी में अच्छी सफलता मिलेगी अगले राशी है मीन मीन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज का दिन उलजनों को निप्टाने वाला दिन है यदि पेतरक संपत्ति को लेकर लंबे समय से कोई विवाद चल रहे हैं तो सारे मामले हल हो जाएंगे प्रयतना आपको अवश्य करना चाहिए कल के काम के लिए तैयार भी आपको रहना चाहिए सभी काम इमानदारी से और मन लगा करके करें यहलि आपके सित्यत्य यात्रा पर जाने का विचार कर रहे हैं तो यहां आपके लिए शुब दिन है, आज का दिन आज के लिए आपके लिए बहतर रहेगा, आपको अपने प्रिये के साथ समय बिताने की आवशकता है, आज आपका भाग्यशाली अंक छे है, शुब रंग आपका गुलावी रंग है, आज आपको भाग्यका साथ सत्यासी प्रतिसत अप्राप्त होगा आज आपका विशे शुपा इस प्रकार से हैं प्राताह का लिश्णान करने के पश्चाथ सुरी देवता की आरादना करें या आदित के हरदे इस्तरोतर का पाठ करें इससे कारी में अच्छी सफलता मिलेगी तो मित्रों आशा करता हूं कि आपक करें